श्री शद्गुरू महराज की जय महरशी मेही की शिक्षाप्रद कहानिया शुरुत लेखक संपादक महरशी संसेवी प्रमहंशी महराज निरन तरता से लक्ष की प्राप्ति इस्ष्वर को जाने ठीक ठीक योगती जानकर अभ्यास क्या जाएगा तो कभी न कभी अवश्य मा के तय होगा चाहे हजारों कोश का रास्ता क्यों न हो जो चलता है घवराता नहीं है चलने में अनवरत रूप से चलता है चाहे धीरे-धीरे ही चले कभी न कभी निर्दिष्ट अस्थान पर अवश्य पहुंचेगा इसके लिए कछवे और खढ़े की कथा प्रशिद्य किस जंगल में एक खरहा रहता था शमीभी तलाब में एक कच्वह भी रहता था एक दिन दोनों में प्रस पर भेंट हुई और दोनों ने उस जंगल को पार करने की बाज़ी लगाई दोनों नियमित समय पर जंगल को पार करने के लिए अपनी-अपनी चाल से चल पड़े मारता हुआ बहुत आगे बढ़ गया और पीछे उलटकर देखता है तो कच्वे का कहीं पता नहीं है खरहा मन में सोचने लगा भला कच्वा कब मुझसे आगे बढ़ सकता है अच्छा कुछ देर इसी जाड़ी में अराम कर लूँ फिर छलांग मारता हुआ जंगल को पार कर जाओंगा यह स्वभाविक बात है कि चलते चलते बैठने की बैठने पर लेटने की तथा लेटने से सोने की इक्षा होती है ठीक इसी तरह खरहे की हालत हुई वह अराम करना चाहता था लेट गया और प्रगाण निद्रा में सो गया उधर कछवा धीरे धीरे आ रहा था आते आते वह वहाँ पहुचा जहां खड़ा गहडी निद्रा में बिहोस पड़ा था खड़े की निद्रा में देखकर कछवा दवे पैर आगे निकल गया और चलते चलते उस जंगल को पार कर गया जब खरहे की नेंद तूटी तब उसने चलना आरम किया और चोकड़ी भरता हुआ जंगल को पार करने पर वह देखता है कि कछवा पहले से ही वहां बैठा हुआ है यह देखकर उसे बहुत लज्जा हुई और उसे नीचा देखना पड़ा अंग्रेजी की एक छोटी सी किताब में मैंने पढ़ा था श्लो एंड अस्टेडी विंस दा रेश अर्था धीरे धीरे ही हो किन्तु जो अनवरत रूप से चलता है उसी की जीत होती है नची केता को यम ने यही उपदेश दिया था यह आत्म दर्षन यह तत्व ज्यान बहुत ही कठिन विशे है निर्दिष्ट अस्थान पर पहुँचना कोई असान काम नहीं जिनने बहुत ही शुक्ष्म द्रिष्टी मिले है केवल वे ही उसका दर्शन कर पाते हैं वे ही उसको समझा सकते हैं परन्तु इसमे निराश होने की बात नहीं है उठो जागो और कर्म निरत हो जब तक लक्ष पर न पहुँच सको अपने उद्योग में सिथिलता मत आने दो झाल